गुड मॉर्निंग CLASS-10th। आज हम लोग PHYSICS के नेक्स्ट लेक्चर को देखते हैं। इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ आप जाके प्लेलिस्ट में सारे वीडियोस को देख लें, वहाँ से नोट्स भी तैयार कर लें। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है resistivity, resistivities of some common substances at 20 degree C. हम लोग रेसिस्टिविटी कुछ देखते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को कुछ एलिमेंट्स का, मेटल का रेसिस्टिविटी पूछता है, उसमें कैटेगरी है, नॉन मेटल भी है, सेमीकंडक्टर भी है, तो इसके बारे में ज़्यादा नहीं पढ़ना, सिर्फ हम लोग को मेनली पढ़ना है मेटल्स के बारे में। तो कंडक्टर में देखिए कि सिल्वर है, सिल्वर का रेसिस्टिविटी होता है 1.6 into ten to power minus eight ohm metre. Copper का होता है 1.69 into ten to power minus eight ohm metre. Aluminium का होता है 2.63 into ten to power minus eight ohm metre. Tungsten का होता है 5.20 into ten to power eight metre ohm metre. देखो इसमें हम लोग को सबसे इंपॉर्टेंट है सिल्वर, ठीक है, और टंगस्टन याद कर लेंगे, ठीक है, कॉपर भी। एलॉय देखो, एलॉय में नाइक्रोम का मेन, मेनली पूछता है, नाइक्रोम एलॉय है। एलॉय होता है कि जो दो या दो से ज़्यादा मेटल या नॉन मेटल के एक फिक्स कंपोजिशन में बनाने से बनता है। देखो जैसे नाइक्रोम के चीज से बना हुआ है, तो निकेल, क्रोमियम, मैग्नीज और आयरन को मिला के नाइक्रोम बना एलॉय होता है, ठीक है। इसका यूज हम लोग देखेंगे, पढ़ेंगे भी आगे। ऐसे ही इसका यूज हम लोग आयरन में करते हैं, हीटर में करते हैं। इसका होता है 110 into ten power minus eight ohm metre. देखो एक खास बात समझ लीजिए कि good conductor of electricity should have low resistivity. जो गुड कंडक्टर होगा उसका रेसिस्टिविटी क्या होगा, लो होगा। यहाँ सबसे ज्यादा लो किसका है, सिल्वर का, इसलिए सिल्वर क्या है, बेस्ट कंडक्टर है, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी का। और poor conductor of electricity will have a high resistivity, और पुअर कंडक्टर जो होगा उसका रेसिस्टिविटी क्या होगा, हाई होगा, ठीक है। इसलिए हम लोग मेटल, इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि silver is the best conductor of electricity. इसमें आप ध्यान देने वाली बात यह है कि जो सबसे मतलब लो हाई की रेसिस्टिविटी के बारे में है, तो जैसे इबोनाइट हो गया, इबोनाइट उसका होता है रेसिस्टिविटी आपको टेन टू दी पावर फिफ्टीन से लेकर ten to the power, ten to the power seventeen ohm metre. अब ध्यान देंगे आप लोग, यहाँ माइनस में है, तो माइनस में है तो ऑब्वियसली क्या होगा, बहुत छोटा होगा, कम होगा, और यहाँ देखो प्लस में है पावर, तो ये क्या बहुत ज्यादा होगा। तो ये जिसका जो रेसिस्टिविटी है हाई होगा, वो समझिए क्या होगा, वो गुड कंडक्टर नहीं होगा, बैड कंडक्टर होगा, पुअर कंडक्टर होगा, ठीक है। आप इसमें से इसको और ये याद कर लीजिए, लर्न कर लीजिए। लेकिन हम लोग जो वायर बनाते हैं उसमें हम लोग यूज करते हैं किसका, कॉपर का, एल्यूमिनियम का। क्यों करते हैं, क्योंकि कॉपर एल्यूमिनियम क्या होता है, सिल्वर के रिस्पेक्ट में क्या है, कम एक्सपेंसिव है, ठीक है, और इकोनॉमिकली हम लोग के लिए वो क्या है, सुटेबल है, इसलिए हम लोग जो भी इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस बनाते हैं, अप्लायंसेस जैसे कि वायर, इस सब में उसको किसका यूज़ करते हैं? कॉपर और एल्यूमिनियम का यूज़ करते हैं, कॉपर और एल्यूमिनियम का, ठीक है। सिल्वर का आप ज़्यादा यूज़ नहीं होता, बहुत रेयर केस में होता है, लेकिन ज़्यादातर अब अच्छा होता है कॉपर और एल्यूमिनियम में कौन अच्छा होगा? कॉपर होगा, क्योंकि कॉपर का रेसिस्टिविटी क्या है? Six one point six nine into two minus eight ohm metre, और एल्यूमिनियम का क्या है? Two point six three into ten to minus eight ohm metre. इसका मतलब क्या हो गया? इसका कम है, इसलिए कॉपर क्या हो गया, हम लोग ज़्यादा यूज़ करते हैं। आप इसको लर्न कर लीजिएगा, नोट्स बना लीजिए। Thank you for watching.